आज ये गोभी का पराठा इतना स्वादिष्ट और फुला फुला और नरम मुलायम मुँह में जाते ही खाने वाला कहेगा कि वाह, क्या गोभी का पराठा है। आप यकीन मानिए, इस गोभी के पराठे इस नए स्वाद के साथ बना करके देखिए, खाने वाला आपकी तारीफ़ ही करेगा। चलिए फिर देर किस बात की, आज की रेसिपी शुरू करते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले सबसे पहले जय महाकाल गाइस, आप सभी का स्वागत है Shashi's Tadka Kitchen में। चलिए फिर देर किस बात की, देख लेते हैं आज की रेसिपी। सबसे ज़रूरी बात कि गोभी हमें पराठे के लिए कैसा लेना चाहिए, तो फूल देखिए इस तरीके से ठस बिल्कुल हों और उनमें गैप ना हो, अच्छे हों, ताज़े हों। और आप चेक भी कर लीजिए कि इसमें कीड़े वगैरह भी ना लगे हों। तो जब भी आप गोभी के पराठे के लिए अगर आप गोभी ले रहे हैं तो वो बिल्कुल ठस और ताज़े हों। तो देखिए मैंने एक एक पीस इस तरीके से निकाल लिया है। फिर उसके बाद अब ग्रेटर से इसको ग्रेट कर लेंगे अच्छे से। आप चाहे तो बारीक वाले भी साइड से ग्रेट कर सकते हैं, तो मैं इसी साइड से यानी बड़े छेद वाले जो हैं उसी से ग्रेट कर लूँगी। सभी फूल को ग्रेट करके ले लेना है। उसके बाद देखिए जब मैंने कद्दूकस कर लिया है, उसके बाद इसमें डाल दिया है आधा चम्मच के जितना नमक और अच्छे से इसको मिला करके तकरीबन पाँच मिनट के लिए रख देना है। पाँच मिनट बाद इसका सारा पानी निचोड़ना है हमें। बिल्कुल नरम और मुलायम और फूले फूले गोभी का पराठा बनाना चाहते हैं तो ये सबसे ज़रूरी काम है, तो इसको ज़रूर करिएगा। उसके बाद देखिए मैं यहाँ पर लगा लेती हूँ डो, यानी आटा मैं तैयार कर लेती हूँ गूँथ करके। यहाँ पर मैंने आटा ले लिया है एक पतीले में, अपने गोभी के हिसाब से मैंने यहाँ पर आटा लिया है, तकरीबन दो या तीन कप होगा। और उसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है, एक चम्मच अजवाइन डाला है और एक चम्मच मंगरेल डाला है, यानी छोटा चम्मच के जितना मैंने अजवाइन और मंगरेल का इस्तेमाल किया है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद नरम डो लगा करके हम तैयार कर लेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इस तरीके से नरम डो तैयार कर लेना है। जब भी आप पराठे के लिए आप डो तैयार करें तो बिल्कुल सॉफ्ट और मुलायम डो तैयार करें, यानी नरम, हमें थोड़ा सा ढीला डो तैयार करना है। रोटी के लिए जो आटा तैयार करते हैं या पूड़ी के लिए तैयार करते हैं उस तरीके का हमें डो नहीं तैयार करना है। यहाँ पर थोड़ा सा उससे ज़्यादा ढीला रहता है पराठे के लिए। तो डो मेरा तैयार हो गया है। अच्छे से गूँथ करके एक बार मैंने पाँच से दस मिनट ढक करके रख देना है। तो जब तक डो हमारा तैयार होता है यानी सेट होता है, तब तक हम गोभी जो हमने ग्रेट करके रखा था उसका सारा पानी निचोड़ लेते हैं। तो देखिए इस तरीके से खूब हाथों से दबाते हुए इसका सारा पानी निचोड़ लेना है और इस पानी को आप फेंकिए मत, इसे आप सब्जी की ग्रेवी लगाने के लिए या फिर सूप बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं सब्जी बनाऊंगी तो उसमें डाल दूंगी, ये यूज हो जाएगा।
अब देखिए, इसमें मैंने बारीक कटा हुआ धनिया और एक हरी मिर्च डाल दिया है काट करके बारीक। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। उसके बाद आधा छोटा चम्मच मैंने जीरा पाउडर डाल दिया है, आधा छोटा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच मैंने यहाँ पर काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है ताकि कलर अच्छा आए। उसके बाद दो से तीन पिंच के जितना मैंने हींग डाल दिया है और हींग डालने के बाद सबसे ज़रूरी मसाला वो है मिक्स पिज़्ज़ा सीजनिंग। आप एक बार मिक्स पिज़्ज़ा सीजनिंग मसाला डाल करके देखिए गोभी के पराठे में नया स्वाद और नया जायकेदार ये पराठा बनेगा। यकीन मानिए इस मसाले को आप ज़रूर डालिएगा। सभी मसालों को डाल करके अच्छे से हल्के हाथों से इसे मिला लेना है। और देखिए, अगर आप मिक्स पिज़्ज़ा सीजनिंग नहीं डालना चाहते हैं तो इसकी जगह पर आप गरम मसाला और काली मिर्च पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ गरम मसाला और काली मिर्च पाउडर नहीं डाला है। एक बड़ा चम्मच मैंने मिक्स पिज़्ज़ा मसाला डाल दिया है और सभी चीज़ों को मिला लिया है। फीलिंग तैयार हो गई है तो अब चलिए फटाफट से पराठे बना लेते हैं अपने। डो को अच्छे से खूब मसल लिया है। उसके बाद देखिए इतना बड़ा मैंने एक लोई तोड़ लिया है और सूखा आटा लगाते हुए थोड़ा फैला लेंगे उंगलियों की सहायता से और इस तरीके से आप फैला लीजिए। उसके बाद आपको खूब सारे इसमें फिलिंग भरने हैं। अब यहाँ पर एक ज़रूरी बात कि फिलिंग भरते वक्त आप कंजूसी मत करिएगा, खूब दबा करके अच्छे से फिलिंग भरिएगा, तभी गोभी के पराठे खाने का असली आनंद आता है। तो देखिए फिलिंग को खूब अच्छे से मैंने हाथों से दबाते हुए भर दिया है। उसके बाद इस तरीके से हम उंगलियों से और अंगूठे की सहायता से घुमाते हुए इसे बंद कर लेंगे सारे ओपन पोर्स को। अब यहाँ पर सूखा आटा लगाना है, थोड़ा सा हम लोई फैला लेंगे और सूखा आटा लगाते हुए हल्के हाथों से इसे बेल करके पराठे के शेप में तैयार कर लेना है। तो देखिए गोल गोल पराठे इस तरीके से बेल करके हम हल्के हाथों से तैयार कर लेंगे। गैस पर तवा रख दिया है गर्म होने के लिए और पराठे तैयार हो गए हैं तो इस पर डाल देंगे। तो जब तक पराठा एक सेक रहा है तब तक हम दूसरा लोई इसी तरीके से तैयार कर लेते हैं बना करके। लोई को फैलाना है सूखा आटा लगाते हुए, इसके बाद इसमें खूब सारे फिलिंग भरने हैं दबा करके और चारों तरफ से इसके ओपन पोर्स को बंद कर देना है। उसके बाद सूखा आटा लगाएंगे और इसे भी बेल करके तैयार कर लेंगे। तो इसी तरीके से बाकी पराठों को भी हमें तैयार कर लेना है। इस तरीके से सूखा आटा लगाते हुए खूब अच्छे से फैला लीजिए ताकि पराठे में फीलिंग जो है हमें चारों तरफ से बराबर से मिले।
हल्के हाथों से सूखा आटा लगाते हुए बेल करके तैयार कर लेंगे। पहला पराठा मैंने जो तवा पे डाला है तो एक साइड से सिक गया है। अब इस पे आप बटर या ऑयल, घी जो भी आप लगाना चाहते हैं जिसमें पराठा आपको सेकना है वो लगा लीजिए और अच्छे से दबाते हुए आप इसे सेक लीजिए। और अगर आप सबको भी क्रिस्पी पराठा अच्छा लगता है तो दबाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पर खूब अच्छे से इसे सेक लीजिए। मुझे तो क्रिस्पी क्रिस्पी पराठा ही खाने में अच्छा लगता है। तो इस तरीके से आप सेक लीजिए पराठों को। दूसरा पराठा भी मैंने डाल दिया है, इसे भी मैं उलट पलट करके अच्छे से घी लगा करके सेक लूँगी। इसी तरीके से बाकी पराठों को भी आप सेक करके तैयार कर लीजिए। बच्चों का टिफ़िन हो या फिर आपको लंच बॉक्स देना हो या फिर आपको डिनर हो या फिर आपको ब्रेकफास्ट में खाना हो, यकीन मानिए ये गोभी का पराठा खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। तो चलिए बाकी पराठों को भी मैं इसी तरीके से सेक लेती हूँ। चलेंगे फिर इसको सर्व करने की तरफ। तो पहले मैं पराठे बना करके तैयार कर लूँ। फुले फुले गोभी के नरम मुलायम पराठे। नरम मुलायम गोभी के पराठे खाने के लिए तैयार है। चलिए इसे फटाफट से सर्व कर लेते हैं। आप इसे धनिए की चटनी के साथ या फिर मीठे टमाटर की चटनी के साथ या इमली की चटनी के साथ खाना चाहते हैं तो आप उसके साथ भी खा सकते हैं। मैं इसे मीठा टमाटर की चटनी के साथ खाना पसंद करती हूँ। ये आप सबकी चॉइस है कि आप इसे किस चटनी के साथ या अचार के साथ खाना चाहते हैं। एक गोभी का पराठा मैं खोल करके भी दिखा दे रही हूँ। काफ़ी गर्म है और फीलिंग आप सब देख सकते हैं चारों तरफ से एक बराबर फैला हुआ है।
गाइस बहुत ही अमेजिंग और बहुत ही स्वादिष्ट बना है। ये गोभी।
मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।